नमस्कार, स्वागत है आप सभी का साथियों। बेहद बड़ी खबर आई है करनाल से कच्चे कर्मचारियों के बारे में। Mid day meal worker union उनतीस अक्टूबर को मुख्यमंत्री आवास के बाहर करेगी प्रदर्शन। आशा के बाद अब हर कोई कच्चा कर्मचारी प्रदर्शन के लिए तैयार कर रहा है। बड़े फैसले, mid day meal worker union ने सुना है बड़ा फैसला। राज्य कमेटी के फैसले के अनुसार उनतीस अक्टूबर को मांगों को लेकर मुख्यमंत्री आवास का प्रदर्शन किया जाएगा। वहीं पर कर्ण पार्क में हुई मीटिंग की अध्यक्षता शिमला के प्रधान ने की। वहीं पर संचालन संतोष ने किया। छह ब्लॉकों की मीटिंग पदाधिकारी भी पहुंचे हैं। वहीं पर मिड डे मील वर्करों को आर्थिक मानसिक शोषण किया जा रहा है। तीन महीने से मानदेय नहीं मिल रहा, ये कहा है। यूनियन की मांग है बारह के बारह महीने वेतन दिया जाए, मानदेय हर महीने समय पर मिले। रिटायरमेंट पर आशा वर्करों की तरह दो लाख रुपए और वर्कर की मृत्यु होने पर पाँच लाख रुपए दिया जाए। रिटायरमेंट की आयु पैंसठ वर्ष की जाए। वर्दी के लिए दो हजार रुपये भत्ता दिया जाए। मिड डे मील वर्करों को दोबारा नौकरी पर रखा जाए जो कि हटा दिए गए हैं, ये मांग की गई है। बेहद बड़ी खबर है कच्चे कर्मचारियों के बारे में। आशा वर्कर की तरह सभी मांगे माने। वहीं पर बारह के बारह महीने वेतन दे सरकार। अब होगा बड़ा फैसला, उनतीस अक्टूबर को हड़ताल पे जा सकती हैं।